तो दोस्तों GSRTC में आप ऑनलाइन बुकिंग करना चाहते हो, अपना टिकट बुक करना चाहते हो तो आप ऑनलाइन कैसे कर सकते हो, मैं यहाँ पर आपको पूरी डिटेल्स बताऊंगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपको सर्च करना है GSRTC और जो पहला सर्च है उस पर क्लिक करके देखो ये वाली एप्लीकेशन आपको डाउनलोड कर लेना है। और मैंने डाउनलोड किया तो ओपन कर लूँगा। यहाँ पर आपको अपना लैंग्वेज सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद बुकिंग करने के लिए यहाँ पर बुकिंग वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। और यहाँ पर तो ऑप्शन है फ्रॉम एंड टू। तो फ्रॉम में आप जहाँ पर जहाँ से बैठने वाले हो बस में उसका नाम यहाँ पर लिखना है। टू में यहाँ पर जहाँ पर जाने वाले हो यहाँ पर वो नाम लिखना है। तो फ्रॉम में आप यहाँ पर जैसे ही नाम सर्च करोगे तो जो सर्च में आपको नीचे शो हो रहा है उस उनमें से आपको सिलेक्ट करना होगा। और टू में आप जहाँ पर जाने वाले हो वो नेम सर्च करना है और ऊपर सर्च में से सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ जर्नी, आप कब ट्रैवल करने वाले हो उसका डेट आपको सिलेक्ट कर लेना है। और उसके बाद नीचे कितने एडल्ट है आपके साथ और कितने चाइल्ड है वो यहाँ पर आप मेंशन कर दो। लेडीज़ है तो वो भी मेंशन कर दो। सर्च पे क्लिक कर दो। उस रूट की जितनी भी बसेस होगी आपको शो होगी। तो यहाँ पर देखो पहला है गुर्जर नगरी। तो यहाँ पर जो पहला ऑप्शन है वो है गुर्जर नगरी और दूसरा है स्लीपर। तो गुर्जर नगरी में सिर्फ सिटिंग बस होती है और यहाँ पर जो स्लीपर है वो स्लीपर में दो टाइप की बस होती है, स्लीपर सिटिंग और स्लीपर में आपको स्लीपिंग भी मिलेगी। तो पंद्रह लिखा है वो स्लीपर स्लीपर है और दूसरा तीस लिखा है वो स्लीपर में सीटिंग है। तो अभी मुझे यहाँ पर जिस बस में जाना है वो पहली बस है, तो उसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। आप जैसे बुक करने चाहोगे तो आपको यहाँ पर क्लिक करके यहाँ पर अभी आपको सीट सिलेक्ट करनी होगी। जितना पर्सन आपने डाला हुआ है उतनी सीट यहाँ पर आपको सिलेक्ट करनी होगी। मैंने एक डाला है तो मैं एक सिलेक्ट करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर पैसेंजर नेम, तो पैसेंजर का नेम यहाँ पर ऊपर आपको फिलअप कर देना होगा। ठीक उसके नीचे है मेल या फिर फीमेल, आपको सिलेक्ट कर लेना है जो भी ट्रैवल कर रहा है। उसके बाद उसकी एज डाल देनी है यहाँ पर। उसके ठीक नीचे आपको ईमेल आईडी का भी ऑप्शन मिलता है, तो आपको यहाँ पर अपना ईमेल आईडी भी फिलअप कर देना है। और ठीक उसके नीचे मोबाइल नंबर, तो मोबाइल नंबर पूरा यहाँ पर फिलअप कर दो, ध्यान रहे गलती ना हो, ठीक है। तो यहाँ पर नीचे अभी मोबाइल नंबर डालने के बाद कंफर्म बुकिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हो तो आपको एक डिटेल शो होगा और नीचे पेमेंट का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको मेक पेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस नंबर को आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है, अगर कोई गलती हो तो यहाँ पर आप कंटिन्यू पे क्लिक कर दो। और ये प्रोसेस हो रहा है दोस्तों। अभी यहाँ पर पेमेंट ऑप्शन भी बहुत मिलेंगे आपको, तो मैं यहाँ पर अभी यूपीआई से पेमेंट करने वाला हूँ। आप नेट बैंकिंग भी कर सकते हो, क्रेडिट डेबिट से भी कर सकते हो। ओके, यूपीआई में भी दो ऑप्शन है, आप गूगल पे से भी कर सकते हो, यूपीआई आईडी से भी कर सकते हो। अगर आप में मोबाइल में गूगल पे है तो पहला ऑप्शन जैसे ही सिलेक्टेड रहने देना है गूगल पे, और यूपीआई आईडी से भी करना चाहते हो पेमेंट तो आपको यूपीआई आईडी वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर देखो एंटर यूपीआई, अगर आप यूपीआई से पेमेंट करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको अपना यूपीआई नंबर डालना है। गूगल पे सिलेक्ट करते हो तो डायरेक्ट आप गूगल पे में रिडायरेक्ट हो जाते हो दोस्तों। यूपीआई आईडी डालने के बाद आपको, मेरा यूपीआई आईडी थोड़ा लंबा है इसलिए मैं टाइम ले रहा हूँ थोड़ा। ओके, यूपीआई आईडी डालने के बाद नीचे वेरीफाई यूपीआई वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। तो वेरीफाई हो चुका है। अभी यहाँ पर नीचे पे वाले ऑप्शन पर फिर से आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही क्लिक करते हो तो यहाँ पर जो भी यूपीआई आपने डाला है उस यूपीआई आईडी पे एक नोटिफिकेशन जाएगा पेमेंट का। जैसे ही दोस्तों पेमेंट वहाँ से कंफर्म हो जाएगा तो आपका जो प्रोसेस है पेमेंट का वो कंप्लीट हो जाएगा। आपको कुछ इस तरह से एक स्क्रीन मिलेगी। देखो पेमेंट हो चुका है, बुकिंग हो चुका है हमारा, मैंने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया है। अभी आपको टेक्स्ट मैसेज भी आ जाएगा आपके mobile में, जो mobile नंबर हमने डाला था उस mobile नंबर पे एक टेक्स्ट मैसेज भी आ जाएगा GSRTC के बुकिंग का दोस्तों। तो दोस्तों ये था प्रोसेस GSRTC की टिकट बुकिंग करने का। दोस्तों अगर आपको नहीं पता है कि प्रिंट कैसे करना है, इसका डाउनलोड कैसे करना है, या फिर अपने mobile में फिर से अगर आप एसएमएस लेना चाहते हो तो सारे वीडियो मैंने दोस्तों डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, आप वहां पर जाकर देख सकते हो। अगर आपको कोई क्वेरी है तो मुझे नीचे कमेंट में बताना, मैं आपकी हेल्प कर दूंगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करें। Thank you so much for watching.